नमस्कार दोस्तों मैं हूँ जूही और परियों के इस चेनल जल परी में आपका बहुत-बहुत स्वाधत करती हूँ तो दोस्तों आज हम बात करेंगी कि अपने ही पती को धोका देती है शादी शुदाएं महिलाएं जी हाँ शादी शुदाएं महिलाएं अपने पती को क्यों धोका देती हैं? आज हम आपको इसी बारे में बताने बाले हैं दोस्तो शादी एक नए जीवन के शुरुवात होती है और अनेक सपने सजाय क्रस्त जीवन में पती और पत्नी प्रुबेश करते हैं विफा दो इंसानों का मिलन रूपी समझोता है जिसे संसकार और रिती रिवास परिपून बनाते हैं लेकिन शादी शुदाएं महिलाएं भी अपने जीवन साथी को धोका देती हैं महिलाओं को सादी के बाद धोका देने का सबसे एहम कारण होता है आसंतुष्टी जी हाँ अक्सर इंसान प्यार में धोका खाता है और प्यार में धोका देता है लेकिन आज कर शादी के बाद धोका देने का एक ट्रेंड सा बन गया है पहले शादी के बाद धोका देने के लिए हमेशा पती को ही अपराधी माना जाता था लेकिन आज के समय में समय के बदलने के साथ महिलाएं भी धोका देने लगी है तो क्यों धोका देती है ये महिलाएं अपने पती को आये जानते हैं इस बारे में तो सबसे पहले हम बात करतें अफैर का होना, जी हाँ, शादी से पहले किसी से भी लव अफैर का होने की कारण, महिलाएं शादी के बाद भी पुरुषों को धोका देने लगती है, पहले प्यार को ना भूल पानने की कारण वह धोका देने पर मजबूर हो जाती है, तो अब ह बात करते हैं विचारों का ना मिलना। जी हाँ दोस्तों ये भी एक कारण होता है। बातों को उनसे शेयर भी करें लेकिन जब आपसी बारतलाप या संबाद की इस्तिती खतम हो जाती है तो रिष्टों में दरारे आने लगती हैं जिसके कारण धोका देनी की संभावनाएं और भी अधिक बढ़ जाती है आप हम बात करते हैं तो विश्वास की कमी जी हां अपने पती को धोका देने लगती हैं अब हम बात करते हैं सेक्स में असंतुस्टी कई बार महिलाएं अपने पुरुस के साथ सेक्स के दोरान असंतुस्ट रहती हैं उनकी यह असंतुस्टी महिलाओं को धोका देने और बाहर जाने पर विवश कर देती हैं और वह जल्द ह दूसरे पुर्षों के करीब आने लगती है जिसके कारण वह अपने पती को धोका देने लगती है तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले खंटी का आइकन ज़रूर दवाएं अमस्कार दोस्तों